Hello friends, welcome to the study classes. तो आज हम लोग साधारण ब्याज निकालना सीखेंगे। साधारण ब्याज निकालना बहुत ही आसान है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। प्रश्न क्या दिया हुआ है, दस हज़ार रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष का ब्याज कितना होगा। तो साधारण ब्याज का जो फॉर्मूला होता है, देखिए मैंने यहाँ लिख दिया है, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे में सौ। साधारण ब्याज को हम इंग्लिश में बोलते हैं Simple Interest, मूलधन को बोलते हैं प्रिंसिपल, दर को बोलते हैं रेट, समय को बोलते हैं टाइम। ठीक है, तो यहाँ मूलधन क्या होता है, मूलधन हमारा क्या होगा, मूलधन वो होता है जैसे कि मान लीजिए हमने किसी से कुछ पैसे उधार लिए हैं, जैसे कि यहाँ पे देखिए दस हज़ार दिया है, तो यानी हमने किसी से दस हज़ार अगर उधार लिए हैं तो उसी दस हज़ार को हम क्या बोलेंगे, मूलधन बोलेंगे। तो मूलधन के जगह हम क्या लिख लेंगे, ये, ये जो अमाउंट है इसको लिख लेंगे। तो यहाँ क्या करेंगे, हम लिख लेंगे दस हज़ार रुपया। ठीक है, गुणे और दर क्या होता है, देखिए पाँच प्रतिशत वार्षिक दर, मतलब एक साल में आपको पाँच परसेंट देना है, कितने रुपए का, दस हज़ार का। ठीक है, दस हज़ार का पाँच परसेंट देंगे कितने साल में, एक साल में। तो वही जो दर होता है उसी को हम पाँच परसेंट को क्या बोलते हैं, दर बोलते हैं। तो दर के जगह पे हम क्या लिख लेंगे, पाँच गुणे समय, यानी कितने साल के लिए लिया हमने, दो साल के लिए, तो दो साल यानी यहाँ समय के जगह पे लिख लेंगे दो बटे में एक सौ। ठीक है, अब बराबर में देखिए दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, यहाँ दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, ऊपर हमारा कितना बचा, एक सौ गुणे पाँच गुणे दो। ठीक है, नीचे तो हमारा एक बचा, तो नीचे का कोई एक का कोई वैल्यू नहीं होता है। तो अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। सौ को पाँच से गुणा करेंगे तो पाँच सौ हो जाएगा, पाँच सौ गुणे दो करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक हज़ार। ये एक हज़ार हमारा क्या निकल के आया है, ये हमारा है ब्याज। ठीक है, ये हमारा ब्याज निकल के आया है। देना कितना अमाउंट है, तो उसको निकालने के लिए हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे मिश्रधन, मिश्रधन बराबर क्या होता है, मूलधन प्लस जो हमारा ब्याज निकल के आया है, ब्याज। तो मूलधन हमने उससे कितना रुपया लिया है, तो दस हज़ार लिया है, तो दस हज़ार लिख के प्लस उसमें एक हज़ार प्लस कर लेंगे, क्योंकि ब्याज हमारा कितना आया, एक हज़ार। ठीक है, तो अब इसको हम प्लस करेंगे तो दस हज़ार प्लस एक हज़ार कितना आएगा, तो ये हमारा आ जाएगा ग्यारह हज़ार रुपया। यानी हमें टोटल कितना रुपया उसे देना है, तो ये है हमारा ये अमाउंट ग्यारह हज़ार रुपया, ये हमने देना है जिससे हमने दस हज़ार रुपया लिया है। ठीक है, तो चलिए एक, एक प्रश्न और देख लेते हैं। दूसरा प्रश्न क्या है, पाँच हज़ार रुपये का आठ प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा। तो फॉर्मूला क्या है साधारण ब्याज का, साधारण साधारण ब्याज बराबर मूलधन बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे में एक सौ। मूलधन हमने कितना लिया है, पाँच हज़ार रुपया, तो मूलधन के जगह लिख लेंगे हम पाँच हज़ार रुपया गुणे कितने दर से, आठ प्रतिशत वार्षिक दर से, तो आठ लिख लेंगे, गुणे कितने समय के लिए, तीन वर्ष के लिए तीन लिख लेंगे, बटे में एक सौ। दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएगा, ऊपर हमारा कितना बचा, पचास गुणे आठ गुणे तीन, नीचे एक है तो इसका कोई मतलब नहीं है, तो पचास गुणे आठ करेंगे तो पाँच अट्ठे चालीस और एक जीरो एक गुणे तीन बराबर चार तिया बारह, यानी बारह सौ रुपया। ये हमारा कितना है, क्या निकल के आया है, ये अभी हमारा क्या निकल के आया है, ये ब्याज निकल के आया है, ठीक है। ये हमारा क्या है, बारह सौ रुपया ब्याज है। अब हम चेक कर लेते हैं कि हमें टोटल उससे कितना अमाउंट देना है, यानी पाँच हज़ार तो हमने लिया था और उसका पाँच हज़ार का बारह सौ रुपया ब्याज निकल के आया, तो हम अब चेक करेंगे कितना हमें टोटल देना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, लिखेंगे यहाँ पे मिश्रधन, मिश्रधन, मिश्रधन को इंग्लिश में अमाउंट बोलते हैं, ठीक है। और उसके बाद बराबर मूलधन, मूलधन प्लस ब्याज। मिश्रधन का फॉर्मूला होता है, यानी amount is equal to principal plus interest, ठीक है, इंग्लिश में होता है। तो मूलधन हमने कितना लिया है, तो मूलधन देखिए हमने कितना लिया है, पाँच हज़ार रुपया, ठीक है। तो उस पाँच हज़ार को हम क्या करेंगे, यहाँ लिख लेंगे मूलधन के जगह पे पाँच हज़ार प्लस ब्याज हमारा कितना निकल के आया, बारह सौ प्लस बारह सौ बराबर कितना आ जाएगा, पाँच और एक छः हज़ार, छः हज़ार दो सौ, यानी हमें टोटल छः हज़ार दो सौ रुपया देना है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.